में हिम्मत है अब दूसरी बात मैं करना मैंने 1984 को अपने सामने देखा अपने सामने देखां किसी से छुपान और 1984 तक बनता भी मैंने सामने देखां मेरे सामने सवाल था कि जब मौझूदा परधान मंत्री राजीव शुकला के इंटर्विव में दूर दर्शन पर ये कह रहे हूं कि मैं 1975 की अमरजेंसी के दौरान सिक्स रूम में रहता था और गुर्दवारे में रहता था तो मैं मौझूदा परधान मंत्री सही पूछ लेता हूँ कि अगर आप वहां रहते थे और गुर्दवारे की शर्ड में रहते थे ताके आपको जेल ना जाना पड़े तो मेरा तो सवाल सिंपल है कि 1982 में लालडू कांड जो सिक्स रूम में कुछ दूसरे समाज के लोगों को बस में से निकाल कर मारा गया तो मौझूदा परधान मंत्री को अपने लिए क्लीन चिट लेने के लिए उसकी जुडिशल इंकौरी पहली कर देनी चाहिए अगर वो जुडिशल इंकौरी हो जाए तो आज तक के हालात ही नहीं बनते दूसरी बात मैं कह दो 1982 में एशियाड था केवल पानी डिस्ट्रिब्यूशन वाटर डिस्ट्रिब्यूशन पर जगड़ा था धर्णा वाटर डिस्ट्रिब्यूशन पर लगा था राजबुरा में अकालियों ने धर्ना लगाया एशियाड यहाँ था तो जन्रल अरोड़ा तक की पगड़ियां लुआ कर उत्रवा कर अगर कोई बंब डूंड रहे थे वो भजन लाली थे तो मैं पूछना चाहता हूँ कि वो लोग कौन थे अगर सिक्खों को इस बेहरमती से यहां तक पहुचाया गया तो मेरा सवाल आप से है कि 1984 किसी समय भी हो सकता है हाँ तकलीफ एक जरूर है मेरे बहुत मित्र वैटे हैं सुलिमान जी साथ मेरे बहुत अच्छे संबंद है पर उस समय मुस्लमान ने भी ना सोचा कि 411 सीट राजीव गांधी को दी तो मुस्लमान साथ खड़ा तो यह तकलीफ भी मैं इससे कोई निकार ने करता है अगर 411 सीट कभी ना मिल सकती अगर आज की सरकार जो हिंदू रास्टर को आधार बना कर जिसने चुनाव लड़ा हो जिसने मैंने तो आर्टिकल लिखा था कि यह चुनाव हिंदू बना हिंदू है ना इसमें कहीं मुसलमान है ना इसमें कहीं सिख है वो वोट दे ले तब कुछ नी परक पड़ेगा और वोट ना दे ले तब उसका कोई परक नी पड़ेगा यह हिंदू और हिंदू के बीच की लड़ाई है और वो ही ल तो 302 सीट मिली तो डिफरेंस निकाल कर देख लो अगर डिफरेंस हम पिटे थे तो आपको मिली 411 और जब आप पिटने लगे तो आपको उनको मिली 302 सीट तो इसका भी ध्यान रख लेना चाहिए समझ रखड़ी चाहिए थोड़ी सी राजनीतिक तोर पर मैं किसी राजनीत का दिल से धन्यवाद करता हूं अभी मैं मेवात में गया था उन्हों वहां 500 ट्रक सिक्खों के फस गए थे एक भी ट्रक को किसी ने हिम्मत नहीं पड़ी कि उनको कुछ हाथ भी लगा सके जहां आप लोग खड़े हुए थे चाहिए वो कानपुर हो चाहिए वो अलाबाद हो चाहिए वो बनारस हो चाहिए वो कहीं भी हो सिक्ख सुरक्षित रहा मैं यह समझता हूं तकलीवे सिक्कों को हुई आप हमारे सामने उस समय तो कड़े थे पर वोट की राज नहीं थी आपने वही गलती अभी मैंने कहा अभी हमारे महान केजरी वाल जी दिल्ली के मुख ले दिया ताके एक उसको